फ्रेंड्स, क्यों आखिर जरूरी है antibiotic medicine? Antibiotic medicine क्यों जरूरी है? कोई भी डॉक्टर किसी भी जो बीमारी है, जो डिजीज है, उसके साथ antibiotic मेडिसिन जो प्रिस्क्राइब करते हैं, क्यों? सभी जानते हैं कि antibiotics के बारे में कि भाई antibiotics है, फला antibiotics है, ये antibiotics है, आखिर क्यों, क्या है ये antibiotics? आइए देखिए हमारा इस वीडियो में, बने रहिए हमारी इस वीडियो में।
दोस्तों, हमारे Gh Care चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना कभी ना भूलें। हमेशा मुस्कुराते रहें।
फ्रेंड्स नमस्कार, मैं डॉक्टर Prerwez Alam. फ्रेंड्स, मैं आपके सामने में एक ऐसे टॉपिक को लेके आया हूं फ्रेंड्स, जो कि कुछ व्यूअर्स हैं हमारे जिन्होंने कमेंट सेक्शंस में ये लिखा कि सर antibiotic मेडिसिन्स के बारे में बताइए, क्या है ये antibiotic मेडिसिन्स। तो फ्रेंड्स, आपने अपने जीवन काल में कम से कम एक बार antibiotic दवा तो जरूर ली ही होगी, निश्चित तौर पर। antibiotics ने सन 1940 के दशक से, antibiotics ने सन 1940 के दशक से उपयोग की शुरुआत के बाद दवाओं में क्रांतिकारी बदलाव किया और कई लोगों की जान बचाई, क्योंकि उन्होंने बैक्टीरिया के कारण गंभीर संक्रमण, बैक्टीरिया के कारण गंभीर संक्रमण सहित कई बीमारियों और संक्रमणों का इलाज करने का साधन प्रदान किया। antibiotic आधुनिक चिकित्सा जगत में सबसे अधिक प्रिस्क्राइब की जाने वाली दवाओं में से एक है। Antibiotic बैक्टीरिया को मारकर, antibiotic जो है ये बैक्टीरिया को मारकर या क्षति पहुंचाकर बीमारी का इलाज करते हैं। जो पहला antibiotic है, पहला antibiotic पेनिसिलिन था, पेनिसिलिन था जो मोल्ड कल्चर में इत्तेफाक से खोजा गया था। आज 100 से अधिक विभिन्न antibiotic दवाएं मामूली से लेकर जानलेवा संक्रमण तक को ठीक करने के लिए उपलब्ध है। यस, हालांकि क्योंकि उनका बहुत ज्यादा अधिक उपयोग किया जाता है। किसका? antibiotic का। इसीलिए कई antibiotics अब एक बार जिन जीवाणु को मारा था उन जीवाणुओं के खिलाफ प्रभावी नहीं होता है। फ्रेंड्स, antibiotic एक पदार्थ या यौगिक है जो जीवाणु को मार डालता है या उसके विकास को ही स्टॉप कर देता है, रोक देता है। फ्रेंड्स, मैं आपको पांच antibiotic दवाओं को बताता हूं जिन पर आप डेफिनेटली भरोसा कर सकते हैं। अमोक्सिसिलिन, एजिथ्रोमाइसिन, डॉक्सीसाइक्लिन और tetracycline, metronidazole, cephalexin. Friends, medical science में आज 100 से अधिक antibiotic दवाएं उपलब्ध हो चुकी है जो अपने उद्देश्य में काफी सफल है। मोटे तौर पर इन दवाओं को छह समूहों में बांटा गया है। इसमें सबसे पुरानी antibiotic दवाई कौन सा है? पेनिसिलिन। पेनिसिलिन जो आजकल कम प्रचलन में है। यस, आमतौर पर माना जाता है कि बुखार या सर्दी जुकाम होने पर antibiotic दवा देनी ही पड़ेगी, यह माना जाता है। फ्रेंड्स, क्या आपको antibiotic दवाओं की पहचान है? क्या आप जानते हैं antibiotic दवा की हम कैसे पहचान कर सकते हैं? बड़ा पॉइंटेबल बात है फ्रेंड्स। तो antibiotic दवा का पहचान हर कोई व्यक्ति कर सकता है। क्या खुद से भी आप कर सकते हैं। अब समझिए, अगर किसी दवा के, अगर किसी दवा के का जो स्ट्रिप होता है, जो पत्ते होते हैं, उसके पीछे में, उसके पीछे में लाल यानी कि रेड लाइन अगर है तो इसका मतलब है कि वह दवाई निश्चित तौर पर antibiotic है। यस, बिना किसी परामर्श के इन दवाओं का सेवन बिल्कुल डेंजरस है, घातक हो सकता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज तक के लिए इतना ही काफी। बने रहिए हमारे Gh Care चैनल्स के साथ। फ्रेंड्स, जो व्यूअर्स हमारे नए हैं वो आ, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन का जो बटन है उसको प्रेस करना कभी ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि हमारा जो भी वीडियोस है उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्रेंड्स आप तक पहुंचे। फ्रेंड्स, हमारा Gh Care चैनल जो है उसके साथ में एक और चैनल है जीएच मोटिवेशनल चैनल्स। तो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए डॉक्टर Prerwez Alam को विदा। चलते हैं। जय हिंद, जय भारत।